अगर आपका गुरु पंचम घर में है तो ये क्या रिजल्ट लेकर देगा? सबसे पहले आपको पुत्रवान बनाएगा, धनवान बनाएगा। यहाँ का गुरु आपको इतना क्षमता रखता है कि दे सकता है। ये इस स्थिति में गुरु अगर पंचम घर में है तो आपका वाणी अच्छा होगा, धन संपत्ति अच्छा कमा सकते हैं, चाहे कैसे भी कमाए, एक नंबर कमा करके कमाए, दो नंबर करके कमाए, धन संपत्ति ये अच्छा जनरेट करवा सकता है और ये धन संपत्ति आपका टिका टिकेगा भी। पंचम स्थिति में ऐसी पंचम घर में अगर आपका गुरु है तो ये रिजल्ट लेकर देता है। ये आदमी को अध्यात्म के क्षेत्र में ले जाता है, अब ज्योतिष के क्षेत्र में ले जाता है। उसके बाद अच्छे अच्छे जो स्पीकर होते हैं, जो बोलने की कला इनमें होती है, अगर पंचम घर में अगर किसी का गुरु बैठा हुआ है तो इसकी अगर हम दृष्टि की बात करते हैं, यहाँ पे देखिए कि थोड़ा सा आप ये देख लीजिए कि गा कि यहाँ पे अगर किसी भी जातक का नौ नंबर या बारह नंबर लिखा हुआ है, यहाँ पे नौ नंबर या बारह नंबर, तो थोड़ा सा ये घर जो हो जाता है गुरु का हो जाता है, तो इस स्थिति में गुरु अच्छा फल देता है। जो हम आपको बता रहे हैं उससे भी अच्छा आपको फल दे सकता है। अगर उच्च का है या नीच का है, हम हर वीडियो में बता रहे हैं उच्च नीच का कैसे देखना है, वो आप देख लिए होंगे। उस स्थिति में थोड़ी सी नीच का है, अगर अस्त का हो गया है तो थोड़ी सी उसकी डिग्री थोड़ी जो आपको फल बताएंगे उसमें थोड़ी सी कमी आ सकता है। अदर अदरवाइज इसमें गुरु पंचम घर में यही रिजल्ट लेकर देता है। अगर हम बात करते हैं इसकी दृष्टि की, तो पंचम दृष्टि सबसे पहले एक दो तीन चार पांच, ये भी आपको धर्म के क्षेत्र में ले जाएगा, भाग्यशाली बनाएगा, ईश्वर को मानने वाले होंगे, ईश्वर के क्षेत्र ये धर्म के क्षेत्र में धर्म का उपदेशक बन सकते हैं, धर्म के क्षेत्र में आप आगे जा सकते हैं, समाज में आपका मान प्रतिष्ठा बढ़ सकता है, ऐसी स्थिति आपको लेकर दे सकता है। अगर हम बात करते हैं गुरु, अगर आपके गुरु पांचवा घर का बता दिए, सप्तम घर, एक दो तीन चार पांच छह सात, इस घर में अगर गुरु की दृष्टि पड़ता है तो ये आपको धन संपत्ति लाकर देता है और फॉरेन से भी धन संपत्ति लाने में मदद करेगा। आप इंडिया में ही रह के आप विदेश से पैसा ला सकते हैं। अगर आप शेयर मार्केट का काम कर रहे हैं या आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस कर रहे हैं, इसमें ये अच्छा पैसा आपको जनरेट करके दे सकता है। ये अच्छा धन संपत्ति आप जनरेट कर सकते हैं, इतना ता, ताकत रखता है, क्योंकि दृष्टि गुरु की जो है दृष्टि इतनी अच्छी होती है, गुरु जिस घर में बैठता है उसमें तो अच्छा रिजल्ट देता है, लेकिन उसकी दृष्टि उससे दस गुना ज्यादा उसकी दृष्टि अच्छी देती है रिजल्ट। वहां पे कोई ग्रह की खराब ग्रह की दृष्टि भी पड़ गया है तो उसे काटने की क्षमता रखती है। बरसते कि इसी घर पे कहीं गुरु राहु या केतु की दृष्टि तो ना पड़ गया हो। अगर इसी घर पे भी राहु केतु की दृष्टि अगर पड़ गई, अगर ये नीचे नीच का है तो थोड़ा सा रिजल्ट में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करके लेकर दे सकता है।
हमने सप्तम सप्तम घर के बारे, सप्तम दृष्टि के बारे में बताया, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और नौ। अब यहां पे आपको ये मोटापा लेकर दे सकता है इस घर में बैठकर। मोटापा शुभ काम में हम बोल रहे हैं मोटापा लेकर दे सकता है। इस वक्त आपको सिर्फ आपको एक्शन में रहना है, आपको जिम जाना है या सुबह में अगर मॉर्निंग वॉक करते हैं तो ये, आ, ये करना है। उसके बाद आपको कब क्या बोलना है इस चीज पर भी ध्यान देना होगा, क्योंकि ज्यादा बोलने वाले पंचम घर का तो हमने आपको बताया, लेकिन गुरु यहाँ पे अगर दृष्टि दे दिया दैट मीन वहां पे आपको ये ध्यान देना पड़ेगा कि हमको कहाँ क्या बोलना है। बाल आपका जल्दी सफेद नहीं होगा, बाल काला रहेगा। अब बुढ़ापा होने के बाद तो काला उजला सबका हो जाता है, लेकिन ओवरऑल जो है नियत समय में ही बाल पकेगा, जल्दी बाल आपका पक नहीं सकता है। तो मैं इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि गुरु अगर अब इसमें थोड़ी सी उपाय बता देते हैं कि किसी आदमी को अगर अच्छा रिजल्ट नहीं आ रहा है तो कुछ नहीं करना है, चना और गुड़, चना और गुड़, गुड़ गुड़ जो है आपको किसी भी पंसारी के दुकान पे मिलेगा। चना का दाल और गुड़ बृहस्पतिवार को केले के जल में चढ़ाएं और वहां पे बृहस्पति के मंत्र ओम बृहस्पति नमः का भी जाप कर सकते हैं। वैदिक मंत्र हो तो वैदिक मंत्र, तांत्रिक मंत्र हो तो तांत्रिक मंत्र, इससे भी आप अच्छा फायदा ले सकते हैं। दोस्तों अगर आप astrology सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ। आपके पास में गुरु कहाँ है नीचे कमेंट में जरूर लिखिए, गुरु के साथ में क्या बैठा हुआ है, कौन से ग्रह बैठा हुआ है, गुरु कितने डिग्री के है, आप नीचे में लिखिए, हम जरूर हेल्प करने का कोशिश करेंगे।
दोस्तों अगर आप numerology सीखना चाहते हैं,
अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं,
यदि आप कुंडली सीखना चाहते हैं, यदि आप Vastu सीखना चाहते हैं।